दोस्तों, चावल हम सभी को खूब पसंद है। बहुत से लोग चावल के काफ़ी शौकीन होते हैं तो ज़्यादा क्वांटिटी में चावल ले आते हैं। चावल की बहुत सारी रेसिपीज़ भी बनती हैं और चावल वाकई में खाने में काफ़ी अच्छे होते हैं, काफ़ी वैरायटी होती है चावल में, खुशबू बड़ी अच्छी आती है जब वो बनती है और जितने पुराने चावल होते हैं उतने ही टेस्टी भी लगते हैं। लेकिन चावलों को स्टोर कर पाना या लंबे समय तक रख पाना ये काफ़ी मुश्किल है क्योंकि उसमें कीड़े और घुन लग जाते हैं। तो आइए देखते हैं किस तरह से चावलों को हम फ्रेश बना के रख सकते हैं बिना कीड़े और घुनों से। तो दोस्तों, यहाँ पर चावल हमने ले लिया है। अब हम इन्हें फ्रेश बनाने के लिए इसमें ऐड कर रहे हैं दो सूखे हुए लाल मिर्च। तो ये किचन में आसानी से मिल जाते हैं। तो आपको क्या करना है, इन मिर्चों को चावल में अच्छे से इस तरह से डालकर ऊपर से इस तरह से ढक देना है। तो इससे चावल फ्रेश रहेगा, स्टोर अच्छे से आप कर सकते हैं लंबे समय तक, तो घुन बिल्कुल भी नहीं लगेंगे। बस ध्यान दीजिएगा जैसे क्वांटिटी में कि अगर एक किलो चावल है तो दो सूखे लाल मिर्च काफ़ी हैं, ठीक है। और दूसरा जो tips है दोस्तों वो ये है कि लहसुन ये भी आसानी से किचन में मिल जाते हैं। तो इनमें क्या होता है कि ये एंटीबैक्टीरियल होते हैं, तो इसकी खुशबू से जो कीड़े हैं, बग हैं, घुन हैं, ये सारी चीज़ें बिल्कुल भी चावल में नहीं लग पाती हैं, दूर रहती हैं। तो इन्हें भी चावलों में अच्छे से कवर कर देना है। तो दोस्तों कुछ इस तरह से जो आसान और एकदम सिंपल से tips और ट्रिक्स हैं, अगर आप इन्हें फॉलो करेंगे ना तो डेफिनेटली आपके चावल लंबे समय तक स्टोर रहेंगे और आप चावलों को अच्छी तरीके से खा सकेंगे। तो इस तरह से आपने कवर कर देना है, बहुत ही आसानी से आप इस तरह से कर लेंगे और किचन में बड़ी ही आसानी से ये मिल भी जाते हैं। तो और आप एक बार करके आप ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत ही बेनिफिट होगा इससे, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों होता क्या है कि चावल ज़्यादा मात्रा में भी आ जाते हैं तो दिक्कत होती है ना जल्दी ख़राब होने की, तो इस तरह से आप ये tips फॉलो ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों बहुत आसानी के साथ मिलने वाले न्यूज़पेपर्स जो हम सभी के घर में अवेलेबल होते हैं, इससे भी आप अपने चावलों को फ्रेश बनाकर रख सकते हैं। तो जब भी चावल स्टोर करें तो कंटेनर में सबसे पहले आप एक न्यूज़पेपर बिछाइए, उसके बाद ही उसमें चावलों को डालिए, ट्रांसफ़र कीजिए और ऊपर से भी एक न्यूज़पेपर से कवर कर दीजिए, जिस तरह से मैं वीडियो में कर रही हूँ। तो इस तरह से ऊपर और नीचे दोनों न्यूज़पेपर रहेगा और फिर आप अपने कंटेनर को बंद कर दीजिए। ऐसा करने से मॉइस्चर चावलों तक बिल्कुल नहीं पहुंचेगा, नमी नहीं पहुंचेगी और कीड़े और घुन से हमारे चावल एकदम फ्रेश बने रहेंगे लंबे समय तक। दोस्तों वीडियो इंटरेस्टिंग लगी हो, यूज़फुल लगी हो, ये tips आपको अच्छे लगे हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।